कमिल नाडू के मुख्यमंत्री के बेटे तो सनातन धर्म को देंगू मजरिया के तरह समाप्त करने वाले हैं। मुगल और ब्रिटिश हुकुमत तो समाप्त करने ही सकी, यह लोग क्या करेंगे। लेकिन मैं सबसे पीडा और आश्चरे है कि कॉंग्रेस के नेता भी उसी स्वर में बात करते हैं। हमारे खड़गे साहब के पुत्र जाहें वो सवाल उठाते हैं। और एक ग्री मंत्री करनाटका के हैं परमेश्वर साहब, वो करें हिंदु धर्म कहां से आया। तो उनसे मेरा सवाल है परमेश्वर जी, आपका नाम परमेश्वर किस ने लिया। तो आज मैं कॉंग्रेस्चियों के ग्यान के लिए कुछ बात बताना चाहता हूँ। कि सनातन धर्म को सम्विधान में कितना सम्मान दिया गया है। यह है भारत का मूल सम्विधान और कॉंग्रेस के लोग समझिये कि जब सम्विधान बना तो एक विचार हुआ कि आईसेंस को प्रसुत कर दिया जाए। तब फिर क्या नहरू जी क्या राजिन प्रसाथ क्या डॉक्टर अंबेटकर क्या सदार पटेल क्या मुदान अधर ने कहा कि हम भरत की परंपरा संस्कृति संसकार को डालेंगे इसमें। यह देखिए मैं दो तिन यह है फर्डमेंटल राइड उस पर क्या तस्वीर है प्रभुराम माता जानकी और लक्ष्मन के साथ लंका विजेगमद अयोध्या लोट रहे हैं। कॉंग्रेस के लोगों तुम अपनी विरासत भूल जाते हो। आजादी के अंदोलन के नेता तो कभी नहीं भूले। और यह चित्र अपने आप नहीं बने। यह चित्र उन्हों नहीं दिये। जिसको ननलाल बोस्त ने रिखांकित किया और यह पूरे सूची है। जहां अकपर तो हैं बाबर और अन्जेव नहीं है। तो सनातन धर्म को तो भारत के मूल समविधान में सम्मान दिया गया। अब यह कॉंग्रेस की निता जो बोलते हैं या खरगे जी बोलते हैं। सुनिया गांदी राहुल गांदी चुप क्यों है क्यों नहीं जवाब देते हैं कि सनातन का सम्मान करते हैं नहीं करते हैं क्यों ग्री मंत्री करनाटक के इस तरह की बात करते हैं क्यों उनका पूरा वक्त अवे घोलमोल होता है इनसे मैं एक एस सवाल पूछता हूँ तरह सम् की शसंहंतन को समविधान में भी सम्मान मिला हैं। और अगर यह समविधान columns आज बनने की बात हो और प्रभुराम और प्रभुक्रिशन और सब कि नट्राज की च्छवी लगाने की बात हो तो कितना हंगामा करेंगे ये लोग इसलिए इनलों को न भारत की विरासत की समझ है न भारत के संस्कृति की समझ है न भारत के संसकार की समझ है बस सियासत कुरसी रहे फिर कहूंगा ऐसे लोगों को सनातन को तो मुगल और इस्लामिक कटरवादी समाप्त कर नहीं सके बिटिश कुलामी करने वाले समाप्त कर नहीं सके इननों की क्या पिसाते हैं